पिछले दिनों की ही बात है जब अपनी फिल्म दोबारा के प्रमोशन के दौरान Taapsee Pannu ने मजाक उड़ाते हुए कहा था कि लोगों को हमारी फिल्म का भी बायकॉट करना चाहिए क्योंकि हम भी Bollywood का हिस्सा हैं। भले ही तापसी ने यह बात मजाक में कही हो, लेकिन लोगों ने उनकी बात को बहुत गंभीरता से ले लिया। कल रिलीज हुई तापसी की फिल्म दोबारा का जो हाल हुआ है उसे शब्दों में बयां कर पाना भी मुश्किल है। तापसी की फिल्म को फिल्म क्रिटिक्स ने बहुत अच्छे रिव्यूज दिए, लेकिन बावजूद इसके लोगों पर इसका कोई असर नहीं पड़ा। एक तो वैसे भी इस फिल्म को देश भर में मात्र 300 सिनेमाघरों की स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया, उसमें भी करीब 30% जगहों पर इस फिल्म के शो कैंसिल कर दिए गए क्योंकि इसे एक भी दर्शक देखने नहीं पहुंचा। अपनी रिलीज के पहले दिन ही तापसी की फिल्म ने मात्र 30-35 लाख रुपए की कमाई की, जो कि बहुत कम है। उम्मीद लगाई जा रही थी कि ये फिल्म कम से कम बुरे हालातों में भी 50 लाख रुपए की ओपनिंग करेगी, लेकिन तापसी की फिल्म बॉक्स ऑफिस पर पहले से हांफ रही लाल सिंह चड्ढा और रक्षाबंधन से भी पीछे रह गई। लाल सिंह चड्ढा और रक्षाबंधन की रिलीज को कल नौवां दिन था, लेकिन फिर भी इन दोनों फिल्मों ने नौवें दिन भी तापसी की फिल्म दोबारा से ज्यादा कमाई कर ली। वैसे तापसी की फिल्म का कड़ा मुकाबला कार्तिकेय 2 से था, क्योंकि यही वो फिल्म है जो इस समय लाल सिंह चड्ढा और रक्षाबंधन का दम निकाले हुई है। लेकिन कल जन्माष्टमी की पूजा थी, इसलिए लोग कम ही फिल्म देखने पहुंचे। बावजूद इसके कार्तिकेय 2 ने 6 करोड़ रुपए की कमाई की, जो लाल सिंह चड्ढा और रक्षाबंधन से भी ज्यादा है। वहीं तापसी की फिल्म 35 लाख कमाकर कार्तिकेय के पैरों की धूल भी नहीं बन पाई। इस बीच तापसी ने एक पोस्ट भी शेयर किया जिसमें उन्होंने लिखा कि भले ही बॉक्स ऑफिस पर परिणाम कुछ भी हो, हम जानते हैं कि हमने एक ऐसी फिल्म बनाई है जिस पर हमें गर्व है। उम्मीद करते हैं कि आप हमें एक मौका देंगे। पहली अपनी फिल्म को बाइकॉट करने की अपील के बाद अब तापसी दर्शकों से एक मौका मांग रही हैं। अब देखते हैं कि दर्शक उन्हें यह मौका देते हैं या नहीं। आज शाम तक ये तस्वीर भी साफ हो जाएगी कि दर्शकों ने सच में तापसी की बात मानी है या फिर नहीं। फिलहाल आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood Pe Charcha को सब्सक्राइब कीजिए।